Welcome back guys आज की वीडियो के अंदर हम लोग ऑस्ट्रेलिया एंड कनाडा को कंपेयर करने वाले हैं। So please make sure you watch the video till the end. इसका पार्ट वन अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। बट ये जो वीडियो है पार्ट वन वाली वो एक साल पुरानी थी। सो, अभी ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो वो वीडियो में मैंने बात करी थी वो रिलेवेंट नहीं है, चेंज हो चुकी है। सो, ये वीडियो के अंदर हम लोग सारी अपडेटेड चीज़ों के बारे में बात करेंगे। So make sure you watch the video till the end. ज़्यादा देर करते वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर देना। सो, ये जो वीडियो है गाइज australia vs canada, इसके बारे में मैंने काफ़ी सारे पॉइंट्स पेपर पर लिख रखे हैं एंड ये जो पॉइंट्स है वो सारे स्टूडेंट्स को टारगेट करते हुए है एंड कुछ कुछ पॉइंट्स जो है वो पीआर वालों को भी टारगेट करेंगे। मतलब इंडिया से जो लोग डायरेक्टली पीआर लेके कनाडा या ऑस्ट्रेलिया आ रहे होते हैं वो लोग से रिलेटेड भी है, बट ज़्यादातर स्टूडेंट्स को टारगेट कर रहे हैं सो that आपको एक क्लियर कट आइडिया मिलेगा किस तरीके का सारा कामकाज है, कितना पैसा लगेगा, किस तरीके की जगह है and all. So number one जो पॉइंट रहेगा हमारा है वो है कॉस्ट ऑफ लिविंग। अब कॉस्ट ऑफ लिविंग का ऐसा सीन है भाई कि कनाडा अभी फिलहाल थोड़ा चीप है to as compare to that of Australia. मेरा जो कजन ब्रदर है वो ऑस्ट्रेलिया में है एंड जब भी उससे बात होती है तो एक आइडिया लग जाता है भाई कि ऑस्ट्रेलिया का रेंट एंड ऑल थोड़ा एक्सपेंसिव है। उसके अलावा कुछ फ्रेंड्स भी ऑस्ट्रेलिया में है तो वो मेलबर्न में रहते हैं, कुछ सिडनी में है, कुछ बाहर के जगहों पे रहते हैं, बट फिर भी कंपेयर करने जाओगे तो कनाडा का जो रेंट है वो अभी फ़िलहाल ऑस्ट्रेलिया से थोड़ा सा चीप है। सो ये एक था हमारा कॉस्ट ऑफ लिविंग का। उसके अलावा अगर आपको ना पता हो तो यार one Canadian dollar is sixty point six four Indian rupees and one Australian dollar is fifty four point eight zero Indian rupees. So इससे भी एक आप आइडिया लगा सकते हो भाई कि इंडियन रुपीज़ में दोनों डॉलर्स का कितना फ़र्क पड़ रहा है। सो, उसके बाद हम लोग पार्ट टाइम जॉब्स के बारे में बात करेंगे। पार्ट टाइम जॉब्स यार कनाडा में मुश्किल है as compare to that of Australia. Canada में आप लोग को पार्ट टाइम जॉब्स अभी फ़िलहाल मिलना बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा बिकॉज आप लोगों ने पिछले दो साल में देखा है कितने लोग यहाँ पे आए हैं या पिछले जो भी टाइम में जो लोग आ रहे हैं उनके वजह से थोड़ा अभी डिफिकल्ट हो गया है ऑस्ट्रेलिया मतलब कनाडा के अंदर पार्ट टाइम जॉब मिलना। बट ऑस्ट्रेलिया के अंदर जब से ही लोग जा रहे हैं, मैंने कभी किसी का ऐसा नहीं सुना है कि भाई जॉब नहीं लगी है, कहीं ना कहीं लगी जाती है, राइड करते हैं या कुछ भी कर रहे होते हैं बट जॉब लग गई होती है। ओके एंड अगर मिनिमम वेज के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो मिनिमम वेज है कनाडा के अंदर वो है seventeen dollar per hour and Australia का मिनिमम वेज है ट्वेंटी फोर डॉलर एन आवर। ठीक है, एक दो डॉलर ऊपर नीचे हो सकता है बट क्लोज इतना ही है। ज़्यादातर लोग ऑस्ट्रेलिया के अंदर ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फाइव के बीच में ही मिनिमम वेज पे कमा रहे होते हैं पर आवर। सो ये था। बाकी गाइस एजुकेशन प्राइस के बारे में बात करते हैं। सो एजुकेशन प्राइस के हिसाब से देखने जाओ तो यार खाली अगर आप कॉलेज की फ़ीस देखने जा रहे हो तो कनाडा चीप है ऑस्ट्रेलिया से, बट अगर आप लोग जीआईसी ऐड कर देते हो जो अभी फ़िलहाल ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर के आसपास है, आसपास क्या ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर ही है, सो कनाडा क्रॉस कर देता है ऑस्ट्रेलिया को बिकॉज आप लोग को यार सीधा ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर आपको एक बैंक में देना होता है। I know वो आपका ही पैसा है, आपको ही रिटर्न मिल रहा है, बट फिर भी ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर पूरा आपको बैंक में दे देना है एंड वो पैसा आप कहीं पर रख नहीं सकते, कहीं इन्वेस्ट इन्वेस्ट नहीं कर सकते। सो एक तरीके से वो लॉस ही है। सो कनाडा में अगर आप आ रहे हो भाई तो एजुकेशन का प्राइस यहाँ पे बहुत ज़्यादा है ऑस्ट्रेलिया से कंपेयर करने जाओगे तो।
आप कोई भी ऑस्ट्रेलियन कॉलेज ले लो या यूनिवर्सिटी ले लो, कुछ भी ले लो, वो यहाँ से चीप है अगर जीआईसी को मैं ऐड कर देता हूँ तो। एंड अगर क्वालिटी की बात करो भाई तो क्वालिटी का ऐसा है यार कि अगर आप लोग सी मेरा तो simple way of looking at things है, क्वालिटी आपको टॉप जगहों पे टॉप क्वालिटी मिलेगी, लो जगहों पे लो क्वालिटी मिलेगी। ज़्यादातर अपने जो स्टूडेंट्स इंडिया से कनाडा आ रहे होते हैं या ऑस्ट्रेलिया जा रहे होते हैं, वो ज़्यादातर अगर आप मेजॉरिटी देखोगे तो वो मीडियम कॉलेजेस या लो या मीडियम या उस तरीके के कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ में ही जाते हैं। टॉप अब university of Toronto, university of Waterloo and ये सब की बात करूँ तो यार बहुत ही रेयर लोग होंगे जो ये कॉलेजेस में जाते हैं अपने इंडिया से एंड दूसरे जगहों से। उसके बाद अगर आप दोनों में से कोई भी कंट्री में जाना चाहते हो तो मैंने यार एक कंसल्टेंसी सर्विस स्टार्ट करी है, मेरे अंडर लाइसेंस्ड इमिग्रेंट एजेंट्स है जो आप लोग को गाइड करेंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे जाए, फॉर्म फिल आउट करें, पूरा चेक करेगा। आप कोई भी ये लिस्ट में कंट्रीज़ में जा रहे हो वो कंट्रीज़ में आप लोग को वो हेल्प करेंगे, बिकॉज बहुत सारी कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ के साथ ये लोग का टाई अप है। सो, अगर आप कोई भी उन कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ के साथ जाना चाहते हो, एक बार आप इनसे कंसल्टेंट लोगे या इनसे एडवाइस लोगे तो आपको वो सारा एक्सप्लेन करेंगे प्रॉपर तरीके से। सो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फॉर्म फिल करो, मेरी टीम आप लोग को कॉन्टैक्ट करेगी एंड वहाँ से आप लोग का पूरा प्रोसेस स्टार्ट होगा। सो प्लीज़ जल्दी जल्दी आके कर देना एंड इससे काफ़ी आप लोग को एडवांटेज मिलेगा। उसके बाद मैं बात करूँ तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, वो है पीआर। सो यार पीआर का जब मैंने पार्ट वन बनाया था ना तो उसमें मैं कनाडा के बड़े मतलब बोल रहा था कनाडा में पीआर मिल जाता है, सिटीजनशिप मिल जाती है। बट अभी फ़िलहाल यार आप लोग देख रहे हो पिछले वन ईयर से किस तरीके के रूल्स एंड रेगुलेशंस कनाडा में कनाडा गवर्नमेंट अनाउंस कर रही है पीआर को लेके या वर्क परमिट को लेके वगैरह वगैरह। सो कनाडा के अंदर भाई अभी फ़िलहाल it's way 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 more difficult than Australia. Australia अभी ईजी नहीं है। मेरा भाई बहुत टाइम पहले ऑस्ट्रेलिया गया था, मेरे से भी दो साल पहले गया है, वो अभी ऑस्ट्रेलियन पीआर नहीं है तो, और मैं भी नहीं हूँ कैनेडियन पीआर, बट मैंने कनाडा पीआर के लिए अप्लाई कर दिया है। Okay, because of the university and जो प्रोग्राम है मैं आया था वो थोड़ा बहुत लीनियंट था अभी तक, I don't know about future, but अभी फिलहाल के लिए तो लीनियंट है, तो आपका काम हो जाएगा। सो, दोनों कंट्रीज में पीआर का तो अभी भाई बैंड ही बजा पड़ा है। उसके बाद मैं रेंट के बारे में बात करूँ तो भाई रेंट जो होता है वो कनाडा में आप लोग को मंथली बेसिस में देना होता है, ऑस्ट्रेलिया में रेंट आप लोग को वीकली बेसिस में देना होता है। यस भाई, वीकली बेसिस में देना होता है। मैं भी शॉक हो गया था जब मैंने पहली बार सुना था, यार ये वीकली बेसिस क्या होता है, मतलब हर हफ्ते जब पे आ रहा है तो मैं रेंट भरे जाऊँ लोगों को। बट इस तरीके का है, एवरी वीक जब फ्राइडे सैटरडे आपका पे आ रहा होता है तभी यार आपका जो लैंडलॉर्ड है या जो भी है वो आपको बोलेगा कि भाई इतना हुआ है ये हफ्ते का आपको, एंड आपको उस तरीके से पे करना होता है। मेरे को यार वो ज़्यादा सही लगता है as compare to that of Canada, because Canada में क्या है भाई फर्स्ट एंड लास्ट मंथ में ना बहुत ज़्यादा लॉस होता है लोगों को। मेरे खुद के हज़ार डॉलर के ऊपर का लॉस हो रखा है मेरे को, बिकॉज क्या होता है कि मैं अगर कोई नई जॉब लग गई तो कहीं मूव होना हो गया, अब मैंने नेक्स्ट मंथ का रेंट दे रखा है, अगर मुझे रिप्लेसमेंट मैं नहीं ढूंढ पाया तो वो रेंट पूरा पानी के बराबर चला गया मेरा। एंड यूजुअली यही होता है, रिप्लेसमेंट मेरे को मिलता ही नहीं है, बिकॉज मेरा जब भी जॉब लग रहा होता है एंड मोमेंट पे ही जॉब लगता है कहीं पे, एंड उस चक्कर में मेरा रेंट लास्ट मंथ का चला जाता है।
सो, एक तरीके से यार डिसएडवांटेज ही लगा मुझे। बाकी आप लोग बताओ कमेंट सेक्शन में, एडवांटेज है डिसएडवांटेज है। लैंडलॉर्ड के लिए तो एडवांटेज ही है, बट जो टेनेंट रहता है उसके लिए एडवांटेज है कि नहीं, वो आप लोग बताओ मुझे। उसके बाद मैं वेदर के बारे में बात करूंगा तो वेदर के बारे में तो यार सबको पता है कि कनाडा में किस तरीके की हालत है। सो, अगर आपको ना पता हो यार तो कनाडा में मेजोरिटी जो लोग रहते हैं वो कैनेडियन बॉर्डर के पास ही रहते हैं। यूएस के पास जो अपना कनाडा का बॉर्डर आता है ना, वहाँ पे ही सारे लोग रिसाइड करते हैं या रहते हैं। और ऊपर का जो पार्ट है वो ज़्यादातर ठंडी वहाँ पे एक्सट्रीम लिमिट पर रहती है, जो ऊपर के रीजन्स है। नीचे के रीजन्स में भी ठंडी पड़ती है बट उतनी एक्सट्रीम नहीं होती है। एंड अगर ऑस्ट्रेलिया में आप लोग जाते हो तो ऑस्ट्रेलिया में भाई गर्मी रहती है, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, हीट वेव्स और ये सब के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। सो ऑस्ट्रेलिया में ठंडी इतनी ज़्यादा नहीं होती, इतनी ज़्यादा क्या होती ही नहीं ऑस्ट्रेलिया में ठंडी, बट यहाँ पे ठंडी होती है, गर्मी होती है, स्प्रिंग होता है, फॉल होता है, सब होता है यहाँ पे। तो अगर आप लोग को अलग अलग वेदर चाहिए या इस तरीके का आप लोग का कुछ प्लान है तो ऑस्ट्रेलिया कनाडा आ जाओ। एंड अगर ऐसा कोई प्लान नहीं है एंड आपको एक ही तरीके का टेम्परेचर चाहिए, गर्मी अच्छी लगती है इस तरीके का है, वेल I don't know किसको इतनी गर्मी अच्छी लगती है, बट एनीवेज आपको लगती है आपकी बॉडी वहाँ पे सेट होती है तो आप ऑस्ट्रेलिया चले जाओ। ओके, उसके बाद हम लोग बात करेंगे रेसिज्म का। सो रेसिज्म का यार अभी कनाडा में भी सेम है। मैं पहले ऑस्ट्रेलिया के बारे में बोलता था, बट यार देखो अभी भी यहाँ पे इस लेवल पे, पीक लेवल पे नहीं आया है, बिकॉज यहाँ के जो लोग हैं ना वो फिर भी पोलाइट है। अगर आप ऑस्ट्रेलिया में जाओगे तो ऑस्ट्रेलिया में आप लोग को थोड़ा फेस पे वो बात करेंगे ना इस तरीके का लगता है। यहाँ पे थोड़ा कैसा है, क्या कह सकते हैं कि फेक स्माइल एंड ये सब आपको सुना होगा ना, वही है। वो आपके मुंह पे बहुत प्यार से पोलाइटली हम्म हम्म करके बात करेंगे, बट अंदर से उनका अलग चल रहा होता है। ओके, सो इस तरीके का रेसिज्म का कामकाज है। रेसिज्म में दोनों कंट्रीज सेम टू सेम है, कोई फ़र्क नहीं है। अभी फिलहाल अगर 2024 का हम डेटा देखने जाए तो सेम है। उसके बाद हम बात करेंगे हेल्थ केयर। तो कनाडा तो भाई इज़ टोटली गॉन। अगर हेल्थ केयर के बारे में बात करें, हाँ हेल्थ केयर फ्री है यहाँ पे वगैरह वगैरह आपने सुना होगा, बट हेल्थ केयर टोटली बकवास है। कि वो क्यों है वो जब आप यहाँ पे आओगे आपको पता लग जाएगा। कोई भी ट्रीटमेंट चाहिए, डॉक्टर की अपॉइंटमेंट चाहिए तो पता नहीं कितने महीने लग जाते हैं वो अपॉइंटमेंट आने में एंड और चीज़ों में। ऑस्ट्रेलिया इससे बहुत अच्छा है अगर आपको हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज़ है तो, या ऐसा कुछ प्रॉब्लम है आपको तो आप ऑस्ट्रेलिया को टारगेट करें, ना कि कनाडा। उसके बाद हम लोग कार के बारे में बात करेंगे, बिकॉज स्टूडेंट जो यहाँ पे आएगा वो कार लेने के बारे में भी सोच रहा होगा। सो कार का ऐसा है भाई कि गाड़ी मैंने खुद नहीं ली है जब मैं यहाँ पे आया था, तो मुझे तो एक ठीक ठाक प्राइस में मिल गई है, बट कार मार्केट यहाँ पे थोड़ा ख़राब है as compare to that of Australia. Because अगर मैं मिनिमम वेज को देखते हुए, कार प्राइस को, को देखते हुए, इंश्योरेंस रेट्स को देखते हुए एंड सारी चीज़ को देखते हुए बताऊँ तो गाड़ियों का मार्केट कनाडा में ख़राब है as compare to that of Australia, because वहाँ डॉलर ज़्यादा है, घंटे का ज़्यादा डॉलर मिल रहे हैं, कार के प्राइस इतने ज़्यादा नहीं गए। यहाँ सेकेंड हैंड का मार्केट देखने जाओ गाड़ियों का तो इतना ख़राब है कि कोई लिमिट नहीं है भाई। कार फैक्स आप देखोगे एक्सीडेंट्स हो रखे, वो वो गाड़ियाँ पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह हज़ार डॉलर में बेच रहा है, एक एक लाख किलोमीटर चली हुई गाड़ियाँ। सो इस तरीके का पूरा कनाडा में कार मार्केट है। I don't have to say यार, जो भी लोग यहाँ पे वो कमेंट करके बताएंगे कमेंट सेक्शन में कि इस तरीके का कार मार्केट का चल रहा है यहाँ पे सारा कामकाज।
उसके बाद हम बात करेंगे ट्रांसपोर्टेशन। सो ट्रांसपोर्टेशन कनाडा में कुछ जगहों पे जो लाइक फॉर एग्जांपल टोरंटो हो गया, मिसीसागा, ब्रैम्पटन वगैरह वगैरह में आप लोग को, टोरंटो में जीटीए में स्पेशली आप लोग को यार अच्छी कनेक्टिविटी मिल जाती है, आप लोग को वहाँ पे गाड़ी लेने की ज़रूरत नहीं है। बिकॉज अगर आपको ना पता हो तो यार टोरंटो डाउनटाउन में ट्रैफिक बहुत ज़्यादा रहता है। सो आप लोग अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट लेते हो तो आप लोग को चीप भी रहेगा, इंश्योरेंस के प्राइस भी देने नहीं पड़ेंगे एंड सस्ते में आपका कम टाइम में ट्रैवलिंग हो जाएगा। बट अगर आप लोग लाइक विंडसर एंड ये सब जगह पे रहते हो तो वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन का इतना ज़्यादा नहीं है। विंडसर हो या फिर कोई भी यार गाँव एरिया ले लो, वहाँ पे इतना ट्रांसपोर्टेशन का नहीं रहता है। सो कनाडा ट्रांसपोर्टेशन में हार जाता है ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया में ट्रांसपोर्टेशन बहुत अच्छा है, सिडनी, मेलबर्न या बाहर भी आप कहीं चले जाते हो तो वहाँ पे सबवे हो या बसेज हो या सारी फ्रीक्वेंसी हर जगह पे आप लोगों को कन्वीनियंट रेट्स के अंदर मिल जाती है। रेट्स तो यहाँ भी कन्वीनियंट है बट हर जगह पे नहीं मिलती है, वहाँ पे हर जगह पे मिल जाती है। सो, इस तरीके का गाइज यार दोनों कंट्रीज़ का कंपैरिजन था। बाकी यार आई थिंक मैंने स्टूडेंट के हिसाब से सारे पॉइंट्स कवर करे हैं। उसके अलावा अगर हम लोग साइज़ के बारे में बात करें तो भाई साइज़ के बारे में तो ऑब्वियसली यार कनाडा सेकेंड लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड के अंदर एरिया वाइज देखने जाओ तो। एंड ऑस्ट्रेलिया ऑब्वियसली उतना बड़ा तो नहीं है कनाडा के जितना। एंड uh, उसके अलावा देखने जाओ तो क्या आप यूएस जा सकते हो, ऑस्ट्रेलिया में आप कोई और कंट्री में नहीं जा सकते, आपको फ़्लाइट लेके जाना पड़ेगा। यहाँ पे आप कम रेट के अंदर यूएस जाके घूम फिर के आ सकते हो। एंड नेचुरल uh, चीज़ें तो दोनों जगह पे है भाई। कनाडा uh, में भी नेचुरल चीज़ें है, लेक्स है, वाटर बॉडीज़ है, उसके अलावा बहुत कुछ है। अगर आप घूमने <laughs> जाओगे तो आपको पता होगा, मैं ज़्यादा घूमता नहीं तो मेरे को इतना आइडिया नहीं है। बट एनीवेज दोनों कंट्रीज़ में वो सब चीज़ें तो ठीक ठाक है, depends on person to person. ये सब इतनी हाई प्रायोरिटी चीज़ें नहीं है। बट अगर हाई प्रायोरिटी चीज़ों के बारे में बात करूँ जो मैंने पहले बात करी तो यार personal opinion two and half years हो चुके हैं मुझे यहाँ पे। ऑस्ट्रेलिया जाओ, यहाँ पे इतना अभी फ़िलहाल वर्थ इट नहीं है। इतना पैसा जो आप लगा रहे हो पढ़ाई के लिए, जीआईसी दे रहे हो, पीआर की कोई गारंटी नहीं है, रूल्स एंड रेगुलेशंस किस तरीके से गवर्नमेंट चेंज कर रही है, कोई चीज़ की कोई गारंटी नहीं है। सो, ऑस्ट्रेलिया में मैंने ईस्ट लेवल पे तो नहीं सुना है, हाँ वहाँ पे भी पीआर डिफिकल्ट है, बट यार रातों रात रूल्स चेंज कर दे रहा है, इतना तो मैंने नहीं सुना है। अगर आपने सुना हो तो मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना। बाकी बताना वीडियो कैसा लगा। मैंने कोशिश करी यार जितनी इन्फॉर्मेशन आप लोग को दे सकता हूँ देने की, बाकी अगर कुछ मिस हो गया हो तो आगे वाले वीडियोज़ में बात कर लेंगे। एंड आगे भाई और बहुत सारे कंपैरिजन के वीडियोज़ आएंगे, जर्मनी को कंपेयर करूँगा, यूके कंपेयर करूँगा एंड uh, और भी बहुत सारी कंट्रीज़ है जो अभी लोग सोच रहे जाना, तो वो सारी कंपेयर करेंगे। सो आप लोग को एक क्लियर कट आइडिया मिले। बाकी अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट करके बताना मुझे कैसा लगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।